हेलो एवरीवन, तो आज है सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। और सेशन शुरू करने से पहले कमेंट सेशन में जय हिंद भी ज़रूर लिखिएगा। तो आइए देखते हैं आज का वर्ड। फर्स्ट वर्ड है एसवेज। एसवेज एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to lessen the intensity of something that pain और डिस्ट्रेस। कोई चीज़ जो जो आपको दर्द कर दे रहा हो, जि, जिसके वजह से आप डिस्ट्रेस हैं, तो उसके इंटेंसिटी यानी उसके प्रभाव को लेसन कर देना, कम कर देना, उसको एसवेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एसवेज बोलते हैं, ठीक है। इसके मीनिंग की बात करें तो हिंदी मीनिंग कम करना हो जाएगा। एसवेज मतलब क्या होता है? कम करना। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? एलिविएट हो जाएगा, एले हो जाएगा, पैलिएट हो जाएगा या फिर मोलिफाई हो जाएगा। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एपीएच भी हो जाएगा, ठीक है। जैसे एस्पिरिन, एस्पिरिन का गोली कब यूज किया जाता है? जब सर दर्द ज़्यादा बढ़ जाए। तो ये क्या कर रहा है? पेन के इफेक्ट इंटेंसिटी को कम करने का काम कर रहा है। तो कोई भी चीज़ जो क्या कर रहा है, आपका दर्द हो, डिस्ट्रेस हो, उसको कम कर रहा है, उसको एसवेज बोलेंगे, ठीक है। तो I hope आप सारे वर्ड समझ में आ गए होंगे, ठीक है। जो भी इससे रिलेटेड इसका सिनोनिम्स बताया गया है या उसके बारे में समझाया गया है, तो आप साथ में नोट करते चलिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है? एस्ट्रिंजेंसी। एस्ट्रिंजेंसी एक एडजेक्टिव है। एस्ट्रिंजेंसी क्या है? एक एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग होता है ऑफ रेगुलेशन, रिक्वायरमेंट और condition, strict, precise and exacting. तो एस्ट्रिंजेंसी का हिंदी मीनिंग क्या होता है? सख्ती। मतलब जो पीपुल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, सख्त होते हैं, तो उसको ही ये एडजेक्टिव फॉर्म है स्ट्रिक्ट। एस्ट्रिंजेंसी किसका वो एडजेक्टिव फॉर्म है? स्ट्रिक्ट का, ठीक है। स्ट्रिक्ट इसका मीनिंग हो जाएगा। तो सख्ती। सिनोनिम्स की बात करें तो रिजिड, इनफ्लेक्सिबल, रिगोरस या फिर स्टेननेस हो जाएगा, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया? एस्ट्रिंजेंसी हो गया, जो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग क्या होता है? सख्ती होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो रिजिड, इनफ्लेक्सिबल, रिगोरस या फिर स्ट्रेनस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है पर्निशियस, जो एक एडजेक्टिव है। तो पर्निशियस एडजेक्टिव क्यों है? क्योंकि लास्ट में ओ यू एस आया है, तो ओ यू एस एक एडजेक्टिव सफिक्स है, इसलिए वर्ड एडजेक्टिव हो गया। इसका मीनिंग होता है having a harmful effect specially in a gradual और सबटल वे। मतलब किसी चीज़ का इफेक्ट क्या हो, हार्मफुल हो, हानिकारक हो, तो उसको पर्निशियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पर्निशियस, यानी कि हानिकारक। इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो डेट्रीमेंटल, डिलिटेरियस, मेलाइन या फिर पेनफुल।
या फिर पेस्टिलेंट हो जाएगा। तो बहुत पहले हम आपको डिलीटेरियस वर्ड बहुत बार कवर कराए थे, मतलब बहुत पहले का वो काफ़ी बार ये कवर कराया गया। तो डिलीटेरियस को आप ऐसे हम रिलेट करने के लिए ही बोले थे कि जो मान लीजिए कि वायरस आपके लैपटॉप में डिलीटेरियस वायरस को क्या कर देना चाहिए, डिलीट कर देना चाहिए, वरना वो क्या करेगा, हमारे लैपटॉप या किसी भी चीज़ को हैंग करा देगा। तो इस तरह आप इसको याद भी रख सकते हैं। तो ऐसे ही पर्निशियस है, जिसका मीनिंग क्या होता है, हानिकारक होता है, ठीक है। जिससे आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि ख़राब पनीर पर्निशियस हो सकता है हेल्थ के लिए। मान लीजिए जो पनीर ख़राब हो गया, बासी हो गया और वो खाएंगे तो उससे हमारा हेल्थ क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे आप रिलेट करके भी चीज़ें याद करने का कोशिश कीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे स्मोकिंग का पिक्चर दिखाया गया जो कि क्या है, हमारे हेल्थ के लिए हानिकारक है। फोर्थ वर्ड है ओनेरस, जो एक एडजेक्टिव है, फिर से वो ओ यू एस वाला सफिक्स आ गया तो ये एडजेक्टिव हो गया। इसका मीनिंग होता है ऑफ ए टास्क और responsibility involving a great deal of effort, trouble और डिफिकल्टी। मतलब कोई भी टास्क या रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़े, जिससे समस्या हो सकता है या कठिनाई हो सकता है, उसको ओनेरस बोलेंगे, यानी कि कष्टदायक, जो आपको कष्ट दे उसे कष्टदायक बोलेंगे। तो कोई भी काम जो क्या कर रहा है, आपको कष्ट दे रहा है, उसको ओनेरस बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो अर्डुअस, ट्रैवल, स्ट्रेन्यूअस या फिर बर्डनसम, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे इस बंदा को देख सकते हैं, ये इतना सारा एक साथ ब्रिक्स को क्या कर रहा है, कैरी कर रहा है। तो इसके लिए ये काम क्या है, काफ़ी ज़्यादा कष्टदायक है। अगर आपको भी बोला जाए कि आप लेबर का काम करें तो आप सोच के ही डर जाएंगे। तो इसलिए ये सब अगर नहीं करना है तो मन लगा के पढ़िए और आपका जो ड्रीम है उसे पूरा कीजिए। वो अगर आप अपना ड्रीम पूरा करेंगे तो उससे आपकी फैमिली भी खुश रहेगी, आप भी लाइफ में हमेशा खुश रहेंगे। नेक्स्ट वर्ड है वोसीफेरस, जो एक एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग क्या होता है, सॉरी ये एक वोसीफेरस क्या है, एक एडजेक्टिव है, क्योंकि इसके लास्ट में ओ यू एस आया है और वो ओ यू एस एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है। अब मीनिंग देख लेते हैं। तो इसका मीनिंग होता है एक्सप्रेसिंग और characterise by vehement opinion, loud and forceful. तो वोसीफेरस मतलब सीधा लाउड एंड फोर्सफुल भी हो जाएगा, जिसका मीनिंग होता है चिल्लाने वाला, कोई जो क्या हो काफ़ी ज़्यादा चिल्ला रहा हो, बहुत ज़्यादा हल्ला कर रहा हो, उसको वोसीफेरस बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो क्लामोरस, रॉकियस, स्ट्रीडेंट या फिर स्क्वेक स्क्वैकिंग बोल सकते हैं, ठीक है। तो वोसीफेरस क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया, जिसका मीनिंग क्या होता है, चिल्लाने वाला, क्लेमरस, कॉशियस, स्ट्रीडेंट या फिर स्क्वेकिंग इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अब होमवर्क का बात कर ले रहे हैं, तो होमवर्क बस सिंपली एक ही काम करना है कि जितने भी वर्ड सीख रहे हैं इसका सेंटेंस बनाना है और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। तो I hope आप कमेंट करेंगे। नेक्स्ट वर्ड है ऑस्टेंसिबली।
ऑस्टेंसिबली क्या है, एक एडवर्ब है क्योंकि लास्ट में एल वाई आया, तो जब भी वर्ड के लास्ट में एल वाई दिखे उसे हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, एडवर्ब करेंगे मोस्टली, ठीक है। इसका मीनिंग होता है एज अपियर और is started to be true though not necessarily so. मतलब किसी कोई चीज़ जो सही दिख रहा हो उसे बोल रहे हैं, ठीक है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सही हो, उसको ऑस्टेंसिबली बोलेंगे, यानी कि प्रकट रूप से इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो अपेरेंटली, एविडेंटली, एलेजेडली या फिर आउटवर्डली हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स। तो इसको नोट कर लीजिए जल्दी से। तो वर्ड क्या है गया, ऑस्टेंसिबली हो गया, ठीक है, जिसका मीनिंग क्या होता है, प्रकट रूप से। सिनोनिम्स की बात करें तो अपेरेंटली, एविडेंटली, एलेजली या फिर आउटवर्डली हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है रेड हेरिंग। क्या है, रेड हेरिंग। इसका मीनिंग होता है something irrelevant that divert attention away from the main problem और इशू। कोई चीज़ जो क्या है इरिलेवेंट, इरिलेवेंट हो, जो मतलब सही नहीं हो और जो हमारा बस अटेंशन को क्या कर रहा हो, सीक कर रहा है, हमारे अटेंशन को डाइवर्ट कर रहा हो उसको सही प्रॉब्लम सही जगह से दूसरे जगह, उसको क्या बोलेंगे, रेड हेरिंग बोलेंगे। यानी कि मुख्य विशिष्ट विषय से ध्यान हटाना, जो चीज़ हमारा जो मेन पॉइंट है उससे ध्यान भटका रहा है। जैसे हमारा फ़ोन हमारे लिए क्या है, ये रेड हेरिंग है, क्योंकि अगर हम आप पढ़ाई कर रहे हैं, आपका सारा फोकस बुक पे है और जैसे ही रिंग करता है हमारा सारा ध्यान फ़ोन की तरफ चला जाता है, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो डिस्ट्रैक्शन, फेंट, डाइवर्सन, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ड्राइविंग करते समय ये बंदा क्या कर रहा है, फ़ोन चला रहा है, और ये इसके लिए क्या हो सकता है, खतरनाक हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा काम कभी नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है पोर्टेंड। पोर्टेंड एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू गिव एन ओमेन और एंटीसिपेटरी साइन ऑफ। यानी पोर्टेंड मतलब होता है पूर्वाभास या पूर्व सूचना देना, मतलब पहले किसी चीज़ को होने से पहले उसके बारे में साइन आपको मिल जाना। कभी कभी होता है ना कि बिल्ली रास्ता काट देता है तो लोग यही मानते हैं कि कुछ खतरा होने वाला है, गलत संकेत है, तो उसको पोर्टेंड बोल सकते हैं, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो प्रीसेज, ऑगर, प्रोफेसी या फिर हेराल्ड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। या हार्बिंगर हो सकता है। तो वर्ड क्या हो गया, पोर्टेंड हो गया, जो क्या है वर्ब है जिसका मीनिंग होता है पूर्वाभास या पूर्व सूचना देना। प्रीसेज, ऑगर, प्रोफेसी, हेराल्ड या हार्बिंगर इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। हार्बिंगर काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये एक बार पिछले बार सीडीएस में भी आया था, ठीक है। अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड क्या है, आर्टिकुलेशन, जो एक नाउन है। आर्टिकुलेशन क्या है, एक नाउन है, लास्ट में आई एन आया है। इसका मीनिंग होता है the formation of clear and distinct sound in speech. मतलब अगर आप स्पीच दे रहे हैं तो उसमें क्या करना, क्लियर आवाज़ को फॉर्मेशन करना, उसको आर्टिकुलेशन बोलते हैं, यानी कि स्पष्ट उच्चारण। किसी चीज़ का अगर हम उच्चारण कर रहे हैं, प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं, तो स्पष्ट तरीके से कर रहे हैं, क्लियर तरीके से, उसको आर्टिकुलेशन बोलते हैं। तो आप इसको बोल सकते हैं आर्ट से रिलेट करके याद रख सकते हैं, ठीक है, कि बोल जो बोलने का आर्ट, आर्टिकुलेशन क्या है, एक आर्ट है, इस तरह आप इसको याद रख सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो इनंसिएशन, डिक्शन, इलोक्यूशन या फिर फ्रेजिंग, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड आर्टिकुलेशन हो गया जो जिसका मीनिंग होता है स्पष्ट उच्चारण, और इनंसिएशन, डिक्शन, इलोक्यूशन, फ्रेजिंग इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड है प्लेनरी। प्लेनरी एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है मीटिंग और session attended by all participants at a conference और असेंबली। मतलब कोई भी मीटिंग या सेशन जिसमें सारे जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं जो उसमें भाग ले रहे हैं वो अटेंड कर रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, प्लेनरी बोलेंगे, ठीक है, वो कॉन्फ्रेंस या मीटिंग के असेंबली के थ्रू। तो परिपूर्ण इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो कंप्लीट, कॉम्प्रिहेंसिव, इंटायर या फिर टोटल या होल हो जाएगा। तो वर्ड क्या हो गया, प्लेनरी हो गया, जो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है परिपूर्ण, और ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए। क्या क्या, तो कंप्लीट, कॉम्प्रिहेंसिव, इंटायर, टोटल और होल। तो I hope आपको सारे चीज़ समझ में आ गया होगा। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।